दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam पर यानी TEE पर। दोस्तों अभी तक हम लोग यहाँ पर होम साइंस के प्रैक्टिस सेट कर रहे थे, ठीक है। और अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम आपको टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम लोग प्रैक्टिस सेट 21 शायद कर चुके हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो जिन लोगों ने भी अभी वो प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और अभी हम क्या कर रहे हैं, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट हो चुका था जो कि भोजन का था। और आज हम दूसरा प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है। तो क्या है, आप लोग मन लगाकर पढ़िए और किसी एक जगह से ही पढ़िए, ठीक है। क्या बहुत से लोग होते हैं क्या करते हैं, आज यहाँ पढ़ा, कल फिर वहाँ पढ़ चले गए दूसरी बार, फिर उसके बाद दूसरी जगह चले गए। तो ऐसे क्या होता है कि जो सब लोग पढ़ाते हैं ना तो सब लोगों का मिक्स हो जाता है, तो समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, एक ही जगह पढ़ना है और मन लगाकर पढ़ना है, ठीक है, ताकि आप लोग अच्छे से पढ़ सकें और अपनी तैयारी को अच्छे से कर पाएँ, ठीक है। चलिए तो बने रहिए इसके लिए हमारे चैनल पर और अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए, ठीक है। और यहाँ पर हम आपको डेली शाम को 6 बजे क्लास होम साइंस की होती है, ठीक है। तो आप लोग डेली शाम को 6 बजे हमारी क्लास में जुड़िए और अपने फ्रेंड्स जो भी होम साइंस की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों तक भी क्लास शेयर करिए, ताकि वो लोग भी हमारी क्लास का लाभ ले सकें, ठीक है। तो चलिए हम आज का प्रैक्टिस सेट देखते हैं। आज का जैसा कि पता है कि topic wise practice set चल रहे हैं, तो यहाँ पर हमारा टॉपिक कौन सा है, टॉपिक है हमारा सुपोषण एवं कुपोषण, ठीक है। तो इसी से सारे क्वेश्चन रिलेटेड होंगे, ठीक है। और ये जितने भी फ्रेंड्स क्वेश्चन है ये आपके किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो इन्हें अच्छे से पढ़िए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है हमारा, आवश्यकता से अधिक भोजन ग्रहण करना कहलाता है। ऑप्शन ए अतिपोषण, ऑप्शन बी अल्पपोषण, ऑप्शन सी सुपोषण या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 31 का हमारा ऑप्शन कौन सा, ए सही हो जाएगा। वो क्या होता है, अतिपोषण होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 32 है। चलिए क्वेश्चन नंबर 32 है, गंभीर कुपोषण परिभाषित होता है डॉट डॉट की अत्यधिक निम्न स्थिति से। ऑप्शन ए लंबाई, ऑप्शन बी भार, ऑप्शन सी भार के सापेक्ष लंबाई या फिर ऑप्शन डी लंबाई के सापेक्ष भार। तो क्वेश्चन नंबर 32 का हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। वो क्या है, लंबाई के सापेक्ष भार, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 33 है, PEM बच्चों के बीच कुपोषण का सबसे व्यापक रूप से प्रचलित रूप है। PEM का अर्थ क्या है? Option A protein energy malnutrition, option B physical energy malnutrition, option C prolactin energy malnutrition या फिर option D poor energy malnutrition. ये आपका कब का है? तो ये TET Jharkhand 2017 का ये क्वेश्चन है, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर 33 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये क्या है? प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34 है। यहाँ पर ये थोड़ा क्वेश्चन छोटा कर देती हूँ ताकि आप लोगों को पूरा क्वेश्चन देख सके, ठीक है। यहाँ पर ये सूची दी हुई है, आपको सूची मिलाना है, ठीक है। सूची 1 में क्या है? जीव रासायनिक परीक्षण है, और सूची 2 में क्या है? पोषणहीनता रोग है, ठीक है। तो इसमें क्या है? सीरम एल्बुमिन, हीमोग्लोबिन, मूत्रीय आयोडीन, और इधर विटामिन ए की हीनता, गलगंड और प्रोटीन हीनता, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर मिलाना है कि कौन सा किसका होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 34 का हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा? सी हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35 है। ये NTUGC net दिसंबर 2020 जून 2021 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। जब भोजन सीधे नसों में दिया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए प्रवेशक पोषण, ऑप्शन बी नासा जठर पोषण, ऑप्शन सी माता पिता संबंधी पोषण, या फिर ऑप्शन डी खारा पोषण। तो क्वेश्चन नंबर 35 का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये क्या है? ये माता पिता संबंधी पोषण है, ठीक है। ये क्या होता है? तो जब कोई मरीज भोजन या पोषक तत्वों को सामान्य रूप से आहार नाल द्वारा नहीं ग्रहण नहीं कर पाता है या फिर उसे कठिनाई होती है, तो क्या होता है? तो उसे जीवित रखने के लिए या उसे पोषक तत्वों को देने के लिए उसे अंतःशिरा द्वारा उसे भोजन दिया जाता है, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं? माता पिता संबंधी पोषण या पेरेंटल न्यूट्रिशन कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36 है। भारत पर निम्नलिखित सूक्ष्म पोषक पदार्थों की कमी संबंधी विकारों का उच्च बोझ है। ऑप्शन ए घेंगा गलगंड, ऑप्शन बी रतौंधी, ऑप्शन सी अल्पभार, या फिर ऑप्शन डी रक्ताल्पता, और ऑप्शन ई है संज्ञान। तो क्वेश्चन नंबर 36 का हमारा ऑप्शन बी सही हो जाए, यानी कि ए, बी और डी, घेंगा, रतौंधी और रक्ताल्पता, ठीक है। ये क्या है? पदार्थों की कमी संबंधी विकारों का उच्च बोझ है, ठीक है। और ये भी UGC net exam 2019 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है। खूब अच्छे से पढ़िए आप लोग और खूब मेहनत करिए ताकि आपकी मेहनत कामयाब हो जाए और आप एग्जाम में अच्छे नंबरों से अपनी एक सीट पक्की कर पाए, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 37 है। भारत में निम्नलिखित सूक्ष्म पोषक पदार्थों की कमी का उच्च प्रचलन है। Option A vitamin A, option B protein, option C calcium, option D लौह, या फिर option E vitamin D. Question number 37 का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर 37 का हमारा ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा? यानी कि ए और डी, विटामिन ए और लौह, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38 क्या है? कुपोषण मानव शरीर में विभिन्न रक्षा प्रणालियों पर विपरीत प्रभाव डालता है। ऑप्शन ए प्रतिजैवी निर्माण, ऑप्शन बी फैगोसाइटिक क्रिया, ऑप्शन सी ऊतक अखंडता, या फिर ऑप्शन डी युक्त सभी। ये आपका PGT 2018 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 38 का हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा? क्वेश्चन नंबर 38 का हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 है, निम्न में से कौन बच्चों में PEM का कारण है? ऑप्शन ए मातृ कुपोषण, ऑप्शन बी गरीबी, ऑप्शन सी तनाव, या फिर ऑप्शन डी गलत स्तन त्याजता। तो क्वेश्चन नंबर 39 का जैसा कि आप लोगों को यहाँ पर आंसर दिख ही रहा होगा, यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 40 है, ये TGT Rajasthan 2018 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर ये प्रिंट नहीं हुआ, ठीक है, ये 2018 का क्वेश्चन है। भारत में पोषक तत्व की कमी से सर्वाधिक रूप में पाई जाने वाली बीमारी है। ऑप्शन ए ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण, ऑप्शन बी कैल्शियम की कमी, ऑप्शन सी फास्फोरस की कमी, या फिर ऑप्शन डी विटामिन सी की कमी। तो क्वेश्चन नंबर 40 का हमारा ऑप्शन यहाँ पर कौन सा, ए सही हो जाएगा। ये क्या है? ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण की कमी से सर्वाधिक रूप में पाई जाने वाली बीमारी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 41 है, ये आपका UGC net exam जून 2016 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, 6 माह से 60 माह की आयु के बच्चों में SAM के निदान के लिए निम्नलिखित मानदंड हैं। पहला है ऊंचाई के लिए वजन 3 MD से कम, दूसरा है ऊंचाई के लिए वजन 2 SD से कम, तीसरा है MUC 115 millimetre से कम, और फिर चौथा है MUC 120 millimetre से कम, पांचवा एडिमा और छठा है डिहाइड्रेशन। तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 41 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी कि पहला, तीसरा और पांचवा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है। फ्रेंड्स जल्दी जल्दी क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और लोग भी हमारी क्लास में जुड़ सकें और इस क्लास का लाभ ले सकें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 है, सूची 1 में दिए गए लक्षणों का सूची 2 में दी गई बीमारियों से मिलान करिए। यहाँ पर एक सूची में लक्षण दिए हैं और दूसरी सूची में बीमारी दी हुई है, उनका मिलान करना है, ठीक है। लक्षण क्या है? पहला है स्टीएटोरियो, दूसरा है न्यूरोसाइक्रेटिक, तीसरा मूत्र में प्रोटीन की अत्यधिक क्षति और चौथा है प्लेटलेट एकत्रीकरण। बीमारी क्या है? पहले हिपेटिक इंसेफेलोपैथी, दूसरी CBD, तीसरी गाउट कुअवशोषण, फिर नेफ्रोटिक संलक्षण, ठीक है। ये UGC net exam जून 2012 का ये क्वेश्चन है, ठीक है।
चलिए यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर 42 का हमारा ऑप्शन यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा, बी हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 43 है। यहाँ पर भी सूची मिलान करना, ये भी UGC net exam 2012 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये सूची वाले क्वेश्चन होते हैं ना, सूची और अभिकथन कारण वाले, ये आपको ज़्यादातर नेट वाले एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए आपको ये अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। इधर क्या है, इसमें सूची में एक में पोषण मूल्यांकन विधियां हैं और दूसरी सूची में क्या है, उपकरण है, ठीक है। विधि क्या है, पहली आहार सर्वेक्षण, दूसरी मानव मिति, तीसरी जीव रासायनिक और चौथी है रोग विषयक, ठीक है। उपकरण क्या है, HB बैटोट स्पॉट, तीसरी FFQ, चौथी बॉम्ब कैलोरीमीटर, पांचवी MUAC और छठी है HPLC, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पहले का कौन सा हो जाएगा, ए का तीसरा हो जाएगा, ठीक है, FFQ, ठीक है। और इसका मानव मिति का कौन सा हो जाएगा, MUAC, और सी का पहला हो जाएगा HB, और रोग विषय का हो जाएगा दूसरा बैटॉट स्पॉट, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 44। देखिए ये भी UGC net exam का ही क्वेश्चन है, 2018 पेपर सेकंड। देखिए अभिकथन और कारण वाला है। अभिकथन क्या कह रहा है, पोषण संक्रमण के कारण वर्तमान में भारतवर्ष में स्वास्थ्य देखभाल में आने वाली चुनौतियां दोनों तरह की हैं, अल्प पोषण व अधिक पोषण की रोकथाम। कारण क्या है, भारतवर्ष में जनसांख्यिकी संक्रमण के फलस्वरूप बुजुर्गों की जनसंख्या के अनुपात में बढ़ोतरी हो रही है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 44 का हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ए सही है लेकिन आर गलत है, क्योंकि पोषण संक्रमण के कारण भारत में पोषण व अधिक पोषण की रोकथाम, अल्प पोषण व अधिक पोषण की रोकथाम दोनों तरह की चुनौतियां मिल रही हैं, ठीक है। और इसके फलस्वरूप क्या है, बुजुर्गों की जनसंख्या के अनुपात में बढ़ोतरी हो रही है, तो ये हमारा क्या है, गलत है, ठीक है। तो इसलिए हमारे यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 45 है, ये भी कारण और अभिकथन वाला और ये नेट एग्जाम 2014 का क्वेश्चन है, ठीक है। अभिकथन है, SAM बच्चों की पहचान के लिए WHO का मापदंड WHZ score -2 SD से कम होता है। कारण क्या है, कारण है SAM बच्चों के गृह आधारित प्रबंधन के लिए WHO के द्वारा RUTF की सिफारिश की गई है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 45 का हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ए गलत है और आर सही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 46 है। इसमें यहाँ पर सूची दी है तो उनको मिलाना है आपको, ठीक है। एक तरफ क्या है, पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोगों के लक्षण हैं और दूसरी तरफ क्या है, दूसरी तरफ पोषक तत्व हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मिलाना है कि किस पोषक तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है, ठीक है।
तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा हमारा किस पोषक तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा, टेटनी से क्या होता है, टेटनी से हमारा ये कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम की कमी से क्या होता है हमारा टेटनी रोग होता है, तो ये इससे मिला देंगे, ठीक है। एंगुलर स्टोमेटाइटिस से क्या होता है, ये तो ये राइबोफ्लेविन की कमी से होता है। किसकी कमी से, ये राइबोफ्लेविन की कमी से होता है, ठीक है। मैक्रोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक एनीमिया ये किसकी कमी से, तो ये फॉलिक एसिड की कमी से होता है, ठीक है। किसकी, फॉलिक एसिड या लौह तत्व की कमी से होता है, ठीक है। और जो जिंजिवाइटिस है ये एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होता है। और ये काइलोनोचिया ये किसकी कमी से होता है, ये लौह तत्व की कमी से होता है, ठीक है। किसकी, ये लौह तत्व की कमी से होता है। और जो सी वाला है ये किससे हो जाएगा, ये फॉलिक एसिड, फॉलिक एसिड तो इसमें है नहीं, तो इसमें क्या हम रेटिनॉल लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन गलत लग रहा है शायद, यहाँ पर ये वाला नहीं होगा, ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पर गलत है, यहाँ पर फॉलिक एसिड नहीं है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 है, यहाँ पर सूची दी हुई है, एक तरफ पौष्टिक तत्वों की कमी से होने वाले रोगों के लक्षण हैं और एक तरफ पोषक तत्व है, ठीक है। तो लक्षण क्या है, टेटनी, दूसरा एंगुलर स्टोमेटाइटिस, तीसरा मैक्रोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक एनीमिया, चौथा जिंजिवाइटिस और फिर काइलोनिचिया, ठीक है। पोषक तत्व कौन से हैं, एस्कॉर्बिक एसिड, रेटिनॉल, लौह तत्व, राइबोफ्लेविन, कैल्शियम और प्रोटीन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 46 का हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा, ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 47 है, ये भी NTUGC net exam 2019 का क्वेश्चन है और अभिकथन और कारण वाला है, ठीक है। अभिकथन क्या है, कुपोषित माताएं बच्चे को सफलतापूर्वक स्तनपान करवा सकती हैं। कारण क्या है, अत्यधिक कुपोषण की अवस्था में भी मां के दूध की मात्रा व गुणवत्ता पर प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। क्या होता है, माँ की गुणवत्ता पर प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 47 का हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ए सही और आर गलत है, क्योंकि कुपोषित माताएं बच्चे को सफलतापूर्वक स्तनपान करवा सकती हैं, ये सही है, लेकिन अत्यधिक कुपोषण की अवस्था में भी माँ के दूध की मात्रा व गुणवत्ता पर प्रभाव नहीं पड़ता, तो ये क्या है, ये गलत है, क्योंकि अगर माँ अत्यधिक कुपोषित होगी, कुपोषण की अवस्था में होगी या फिर बीमार होगी, तो क्या होगा, उसके दूध की मात्रा और गुणवत्ता पर असर पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 48 है, ये TGT 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। डॉट डॉट भोजन में प्रोटीन और कैलोरी गंभीर कमी के कारण होता है। Option A marasmus, option B scurvy, option C beriberi, option D घेंघा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 48 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मरासमस भोजन में प्रोटीन और कैलोरी गंभीर कमी के कारण होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 49 है, यहाँ पर सूची दी हुई है, आपको मिलाना है, ठीक है। पोषक तत्वों से होने वाली बीमारियाँ, एक तरफ पोषक तत्व हैं और फिर उनसे होने वाली बीमारियाँ हैं, ठीक है। पोषक तत्व स्कर्वी, केराटोमलेशिया, एंगुलर स्टोमेटाइटिस और पर्नीशियस एनीमिया, ये क्या है, रोग है। इधर ही पोषक तत्व vitamin C, riboflavin, vitamin B12 और फिर थायमिन। तो यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ए का कौन सा हो जाएगा, विटामिन सी से क्या होता है, स्कर्वी होता है, ठीक है। केराटोमलेशिया किससे होता है, तो ये केराटोमलेशिया यहाँ पे सॉरी ये ऑप्शन नीचे चला गया है, ठीक है। ये ऑप्शन यहाँ पे आ गया, यहाँ पर ये विटामिन ए होगा, ठीक है। केराटोमलेशिया से विटामिन ए से, तो यहाँ पर ये नीचे होगा, ठीक है। और एंगुलर स्टोमेटाइटिस तो ये किससे, राइबोफ्लेविन, और पर्नीशियस एनीमिया ये B12 यानी कि विटामिन B12 की कमी से होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50 है, ये भी असिस्टेंट प्रोफेसर प्रवक्ता एग्जाम 2014 यानी कि 14 मार्च 2015 का ये क्वेश्चन है, उस एग्जाम में आया था, ठीक है। क्वेश्चन है, जब बच्चों की वृद्धि तीव्रता से बाधित हो, उसके शरीर पर कम उपचर्म वसा और मांसपेशियां होती हैं, ऐसी स्थिति को कहते हैं। Option A kwashiorkor, option B सूखा रोग, ऑप्शन सी स्कर्वी या फिर ऑप्शन डी बेरी बेरी। तो क्वेश्चन नंबर 50 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। उसे क्या कहते हैं, उसे हम सूखा रोग कहते हैं, ठीक है। क्या होता है तो उस स्थिति को सूखा रोग कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 51 है, ये भी जीआईसी प्रवक्ता एग्जाम 2014 का क्वेश्चन है। उच्च प्रोटीन आहार दिया जाता है, ऑप्शन ए कुपोषण की दशा में, ऑप्शन बी मोटापे की दशा में, ऑप्शन सी उच्च रक्तचाप में, ऑप्शन डी रक्ताल्पता में। क्वेश्चन नंबर 51 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। हम कुपोषण की दशा में उच्च प्रोटीन आहार देते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 52 है, मैरास्मस रोग होता है, ये पीजीटी 2009 का क्वेश्चन है। ऑप्शन ए वसा की कमी से, ऑप्शन बी प्रोटीन की कमी से, ऑप्शन सी प्रोटीन की अधिकता से, या फिर ऑप्शन डी वसा की अधिकता से। तो क्वेश्चन नंबर 52 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। मैरास्मस रोग जो है प्रोटीन की कमी से होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 53 है, ये पीजीटी 2003 का क्वेश्चन है। कम प्रोटीन युक्त आहार की आवश्यकता नहीं होती है, ऑप्शन ए पीलिया में, ऑप्शन बी कुपोषण में, ऑप्शन सी हेपेटाइटिस में, या फिर ऑप्शन डी वायरल में। तो क्वेश्चन नंबर 53 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कम प्रोटीन युक्त आहार की आवश्यकता कुपोषण की स्थिति में नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि कुपोषण में होगा तो क्या है, हमें अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होगी, ठीक है। और यहाँ पे क्या पूछा है, कम प्रोटीन युक्त आहार की आवश्यकता तो हमें कुपोषण की स्थिति में नहीं होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 54 है, ये टीजीटी 2004 का क्वेश्चन है। त्वचा झुर्रियों युक्त एवं उसका रंग पीला होना लक्षण प्रदर्शित करता है। ऑप्शन ए कुपोषण का, ऑप्शन बी अल्प पोषण का, ऑप्शन सी गरिष्ठ पोषण का, गरिष्ठ भोजन का, या फिर ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 54 का हमारा ऑप्शन कौन सा ए सही हो जाएगा, ये कुपोषण को प्रदर्शित करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 55 है, ये TGT 2005 का क्वेश्चन है, ठीक है। फ्रेंड्स ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, तो आप लोग इन्हें अच्छे से पढ़िए और मन लगाकर पढ़िए, ठीक है। एक बार में समझ में आए आप दोबारा वीडियो देखिए, कॉपी में नोट करिए, बट अच्छे से पढ़िए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 55 है, निम्न में से मोटापे के कारण क्या है? ऑप्शन ए ज़्यादा खाना, ऑप्शन बी कम खाना, ऑप्शन सी कभी कम और कभी ज़्यादा खाना, ऑप्शन डी बिल्कुल ना खाना। तो क्वेश्चन नंबर 55 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आवश्यकता से अगर हम अधिक खाना खा लेते तो क्या होता है, हम मोटापे के शिकार हो जाते हैं, ठीक है। हमें क्या करना चाहिए, हमें व्यायाम करना चाहिए और मोटापे को रोकने के लिए हमें व्यायाम करना चाहिए और ज़्यादा वसायुक्त भोजन नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है, ये भी TGT 2005 का क्वेश्चन है। मैरास्मस बीमारी पाई जाती है ऑप्शन ए 6 मास के कम आयु के बच्चों में, ऑप्शन बी 1 वर्ष से कम के बच्चों में, ऑप्शन सी 2 वर्ष से कम के बच्चों में, या फिर ऑप्शन डी 5 वर्ष से कम के बच्चों में। तो क्वेश्चन नंबर 56 का ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ये 1 वर्ष से कम के बच्चों में पाई जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 57 है, ये भी TGT 2005 का ही क्वेश्चन है, वो उधर साइड से हट गया है। मैरास्मस से प्रभावित बच्चा चिड़चिड़ा होता है क्योंकि वह ऑप्शन ए कमज़ोर होता है, ऑप्शन बी भूखा होता है, ऑप्शन सी गुस्से वाला होता है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 57 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्योंकि क्या होता है, वह कमज़ोर होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 58 है, कुपोषण तथा डॉट डॉट में गहरा संबंध है। ऑप्शन ए चिंता, ऑप्शन बी प्रसन्नता, ऑप्शन सी कर्मठता, या फिर ऑप्शन डी सुंदरता। तो क्वेश्चन नंबर 58 का हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कुपोषण तथा चिंता में गहरा संबंध है, ठीक है। चलिए आज हमारे इतने ही क्वेश्चन थे। I hope आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी और आप लोग अच्छे से पढ़िए, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं फ्रेंड्स वो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आप लोग डेली आपको शाम को 6 बजे हमारी क्लास चलती है होम साइंस की, तो आप लोग देखना ना भूलिए और अपने फ्रेंड्स दोस्त भाई बहन जो भी हैं होम साइंस से तैयारी कर रहे हैं तो उन तक भी ये क्लास शेयर करिए ताकि वो लोग भी हमारी क्लास का लाभ ले सकें, ठीक है। और बस आप लोग अच्छे से पढ़िए, हर जगह भटकने से अच्छा है कि आप पर्टिकुलर किसी एक जगह पढ़िए और मन लगा कर पढ़िए, ठीक है। क्योंकि अगर हम एक ही जगह गड्ढा खोदेंगे तो उसमें पानी जल्दी निकल आएगा। इससे के बजाय अगर हम एक गड्ढा खोदने के बजाय अगर हम जगह जगह पर थोड़ा थोड़ा गड्ढा कर रहे हैं तो क्या होगा ना, तो उसमें जल्दी पानी आएगा और हमारा टाइम भी बर्बाद हो जाएगा, ठीक है, उससे हमें कुछ नहीं मिलेगा। तो इसी क्या होगा, इसलिए हमें एक ही जगह पर गड्ढा करते रहना, करते रहना जब तक कि उसमें पानी ना आ जाए। मतलब एक ही जगह पर पढ़ते रहो और मन लगा कर पढ़ते रहो जब तक कि हमें सफलता ना मिल जाए, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग अच्छे से पढ़िए और हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए TARGET ENTRANCE EXAM पर, और अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए, ठीक है। हम आप लोगों के लिए इसी तरह से क्लासेस प्रोवाइड कराते रहेंगे और लास्ट में आपको मैराथन भी कराएंगे, ठीक है, मॉडल पेपर भी कराएंगे, ठीक है। और आप लोग अच्छे से बस पढ़ते रहिए, पढ़ना आपका काम है और पढ़ाना हमारा काम है, ठीक है। मेहनत करिए और अपनी मेहनत को सफल बनाइए, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।